Hello friends, how are you? Hope are doing well. Welcome back to another video. तो गाइस वीडियो का थंबनेल आपने देख ही लिया है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे Schengen visa के बारे में या फिर ईयू वीज़ा के बारे में। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपके भाई का जो है वो Schengen visa आ चुका है और मैंने शेंगन कंट्रीज़ जो है वो ट्रैवल भी कर ली हैं। अगर आप मेरे से इंस्टाग्राम के ऊपर कनेक्ट, आपको पता होगा कि मैं अभी अभी Greece घूम के आया हूँ और मैंने दो तीन और कंट्रीज़ जो है वो विज़िट की है। तो क्यों मैंने Schengen visa लगवाया उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल में चर्चा करेंगे और कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए होते हैं Schengen visa के बारे में आज इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने की ट्राई करूंगा। तो भाई आप सभी को पता है कि यूके के हालात जो है वो इतने अच्छे नहीं चल रहे एट the moment. मैं ये नहीं बोल रहा कि भाई आपको पकड़ पकड़ के यूके से निकाल रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे पीआर होने के चांसेस थोड़े कम होते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपकी पीआर नहीं होती, लेकिन पीआर होने के चांसेस कम होते हैं। जो स्टडी वीज़ा के ऊपर है या वर्क वीज़ा के ऊपर है, वो कनाडा और यूएसए के वीज़े जो है वो लेके रखो अपने हाथ में एज अ सेफ्टी। मैं नहीं ये बोलता कि आपने कनाडा जाओ या यूएसए जाओ, एज अ सेफ्टी अपने हाथ में लेके रखो। फॉर एग्जांपल अगर आपको यहाँ से इंडिया वापस जाना भी पड़ता है तो आपके पास एक ऑप्शन हो कि आप किसी और कंट्री में जा सकते हो। इंडिया से अगर आप अप्लाई करते हो तो भाई कनाडा का वीज़ा लेना आसान नहीं होता, tourist visa without any sponsor आप सभी को पता है, और यूएसए का भी इतना आसान नहीं होता। लेकिन अगर आप इंग्लैंड में हो तो आप जो है वो इन कंट्रीज़ के वीज़ा ईजिली अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अप्लाई करने के लिए आपको सभी लोगों को क्या सजेशन मिलती है कि भाई आप पहले अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बना लो कि आप जो है वो टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हो और टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करने के लिए आपकी थोड़ी बहुत ट्रैवल हिस्ट्री होनी चाहिए कि लाइक आपने जो है वो दो चार पाँच दस कंट्री जो है वो ट्रैवल की है, जिससे आपको वीज़ा जो है वो ईजी मिल जाता है। तो भाई सबसे अच्छा रास्ता क्या है ट्रैवल हिस्ट्री बनाने का? अगर आप इंग्लैंड में हो तो आप जो है वो यूरोप का वीज़ा अप्लाई कर सकते हो और आपको वीज़ा जो है वो ईजिली मिल जाता है। तो मैंने भी अप्लाई किया इसी पर्पज़ के लिए, तो मेरा वीज़ा आ गया, मैंने ट्रैवल भी कर लिया। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए होते हैं। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में आपको बता दूं, कोई भी यूरोप का वीज़ा अप्लाई कर सकता है, भले वो स्टूडेंट हो, डिपेंडेंट हो या वर्क वीज़ा के ऊपर हो, किसी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए, हम लिस्ट की ओर चलते हैं। तो भाई कुल मिला के आपके पास 10-11 चीज़ें होनी चाहिए जिससे आप जो है वो वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहला आपका होता है ट्रैवल डॉक्यूमेंट, आपका पासपोर्ट। दूसरा होता है यूके का वीज़ा। तीसरा होता है आपकी दो फोटो चाहिए होती है। चौथा आपका जॉब लेटर होता है, अगर आप काम कर रहे हो, वर्क वीज़ा के ऊपर हो, नहीं तो यूनिवर्सिटी से आपका हॉलीडे लेटर चल जाता है ना, एक यूनिवर्सिटी से लेटर मिलता है आपको जिससे आप जो है वो ट्रैवल कर सकते हो। उसके बाद आपके अकाउंट में जो है वो 1500 से लेके 2000 पाउंड तक आपकी जो है वो शो मनी होनी चाहिए। आपको शो करना है कि आप जो है वो घूमने जा रहे हो, इसलिए जो है वो आपके पास इतनी सेविंग होनी चाहिए। नंबर छः पे आपकी जो है वो बैंक ट्रांजैक्शन, जैसे आप फॉर एग्जांपल स्टेटमेंट देते हो ना तीन मंथ पुरानी, तो क्या होता है अभी पंद्रह दिन बाद आपको डेट मिली है तो आप जो है फिर पंद्रह दिन की वो ट्रांजैक्शन भी आपको दिखानी होती है जिसमें उनको दिखे कि आपके पास जो है वो टू थाउज़ेंड या पंद्रह सौ के आसपास जो है वो अकाउंट में है। और अगर आप काम करते हो तो आपको तीन मंथ्स की जो है वो पे स्लिप दिखानी पड़ेगी और आपको होटल की बुकिंग दिखानी पड़ेगी अगर आपको कोई स्पॉन्सर नहीं करता। अगर आपका कोई फ्रेंड उधर है तो वो उसका, फॉर एग्जांपल आपका कोई फ्रेंड जो है वो यूरोप में है तो उसका जो है वो जैसे इधर बीआरपी कार्ड होता है, उनका वर्किंग का कार्ड या उनका पासपोर्ट और उनका घर का एड्रेस चाहिए होता है, आप वो भी दे सकते हो। और नाइन्थ पे आपको जो चाहिए होता है वो फ़्लाइट की बुकिंग चाहिए होती है, वो कौन से ऐप में होती है और क्या इजी प्रोसेस होता है, वो सारा कुछ मैं आपको एक अलग वीडियो में बता दूंगा। और दसवां क्या चाहिए, आपको चाहिए ट्रैवल इंश्योरेंस, जो कि इलेवन पाउंड के आसपास जो है वो हो जाता है। इन दस ग्यारह चीज़ों से आप जो है अपना वीज़ा अप्लाई कर सकते हो। और अब मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि भाई मैंने वीज़ा खुद अप्लाई किया या मैंने एजेंट से करवाया। तो भाई टू बी ऑनेस्ट मैंने वीज़ा अप्लाई करवाया एजेंट से। आप जो है वो खुद भी वीज़ा अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास इतनी क्षमता है कि आप तीन मंथ या फोर मंथ या सिक्स मंथ तक जो है वो वेट कर पाओ डेट की। तो क्या होता है कि भाई हमें अगर कोई रास्ता मिलता है तो हम सभी एकदम उसकी ओर बढ़ जाते हैं। तो अभी क्या हो रहा है, बहुत सारे बंदे जो है वो Schengen visa अप्लाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होता है तो आपको डेट जो है वो नहीं मिलती, आपको फोर मंथ सिक्स मंथ की जो है वो वेटिंग लिस्ट में जाना पड़ता है। तो यही एक रीज़न था भाई मेरे को वीज़ा चाहिए था क्विक, और वीज़ा क्विक लेने के लिए चाहिए होती है क्विक डेट। तो क्विक डेट लेने के चक्कर में ही मैंने जो है वो एजेंट के साथ कॉन्टैक्ट किया और एजेंट ने मेरी सारी फाइल तैयार की। वो सारा कुछ आप खुद भी कर सकते हो, मैं फिर भी बता रहा हूँ, लेकिन क्या होता है आपको डेट्स नहीं मिलती, इसलिए आपको एजेंट के पास जाना पड़ेगा। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर आपको कोई और रास्ता मिलता है तो आप उस पर भी जा सकते हो। तो भाई एजेंट से मैंने अप्लाई किया और मेरा वीज़ा जो है वो विद इन फिफ्टीन वर्किंग डेज़ के अंदर अंदर मेरा वीज़ा जो है वो आ गया। जिसके ऊपर मैंने जो है वो पहले मैंने ग्रीस का अप्लाई किया। ग्रीस का मैंने क्यों अप्लाई किया, क्योंकि मेरे को एजेंट ने जो है वो सजेस्ट किया था कि ग्रीस की जो है वो डेट आपको जल्दी मिल जाएगी। उसने मेरे को विद इन वन वीक में भी लगता है कि डेट उसने मेरे को प्रोवाइड करवा दी और वहाँ पे जाके मेरे फिंगरप्रिंट हुए एम्बेसी में और दो वीक के अंदर अंदर जो है वो मेरा वीज़ा मेरे हाथ में था। ठीक है, तो मैं ट्रैवल कर रहा हूँ। तो मोस्टली आप जब अप्लाई करते हो तो आपका जो है वो तीन मंथ का वीज़ा आता है। तो तीन मंथ में आप जो है वो मल्टीपल एंट्री भी ले सकते हो। अगर आपने कम पैसे लगाने हैं तो आप जो है वो मल्टीपल वीज़ा ना लेके सिंगल एंट्री ले सकते हो। लेकिन सिंगल एंट्री में क्या होगा कि अगर आप एक बार यूरोप में एंटर हो गए, फॉर एग्जांपल आप इधर से फ्रांस में एंटर होते हो तो आप यूरोप में घूम के ना वापस आ सकते हो, यूरोप में किसी भी कंट्री में चले जाओ। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आप पहले यूके आ जाओ फिर वापस जा पाओ, क्योंकि वो मल्टीपल एंट्री में हो जाएगा। तो सिंगल एंट्री में एक बार जा सकते हो, एक बार इन हो सकते हो, एक बार आउट हो सकते हो, है ना। ये तो ये हो गया सिंगल एंट्री का। अगर आप मल्टीपल एंट्री का अप्लाई करते हो तो भाई आपको जो है वो इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, थोड़े पैसे ज़्यादा चार्ज करते हैं एजेंट। तो क्या होगा कि आप जितनी बार चाहो तीन मंथ में वहाँ पे जा सकते हो और यूरोप की कोई भी कंट्री में जा सकते हो, ये शेंगन कंट्री के अंडर आती हैं। तो मेरा आपको यही सजेशन है कि आप जो है वो मल्टीपल एंट्री वाला वीज़ा लगवाओ, सो that आप जो है वो तकरीबन तकरीबन सभी कंट्रीज़ जो है वो घूम लो, ज़्यादा नहीं तो आठ दस कंट्रीज़ आप जो है वो घूम लो। एक तो आपका जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा बड़ा होगा कि आपको पता चलेगा कि दुनिया बाहर की कैसी है, दूसरा आपकी जो है वो ट्रैवल हिस्ट्री जो है वो इंक्रीज़ होगी। तो भाई मल्टीपल एंट्री का मैं बोल देता हूँ कि भाई खर्चा कितना आता है, तो ये डिपेंड करता है और वेरी करता है एजेंट्स टू एजेंट। सो मैं आपको एक गेस बता देता हूँ, बाकी आपके एजेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। तो 200 से लेके आपको 350 या 400 तक एजेंट्स चार्ज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे किसी का नाम नहीं लूँगा। अगर आप खुद अप्लाई करते हो तो आपकी 100 पाउंड के आसपास जो है वो एम्बेसी फीस रहती है और सारा रला मिला के अगर आप चलो तो आपका 150 में हो जाता है, लेकिन आप एक्स्ट्रा पे कर रहे हो क्योंकि डेट्स वो प्रोवाइड करवा देते हैं, इसीलिए हम जो है वो एजेंट्स की तरफ जाते हैं। तो भाई ये था सीन। और अब जब आप जो आते हो एम्बेसी में फिंगरप्रिंट करवाने के, तो भाई इन सभी डॉक्यूमेंट्स की जो मैंने आपको लिस्ट बताई है सभी की आपको जो है वो फ़ोटो कॉपी करवा के ले जानी पड़ती है वहाँ पे, और अपनी फ़ोटो भी जो है वो साथ में लेके जानी पड़ती है टू। अगर आप नहीं लेके जाते हो तो यहाँ पे आपकी जो है वो चार्ज होगी आपको वन पाउंड पर आपकी फ़ोटो कॉपी है। अगर आप यहीं से लेके जाते हो, मीन्स घर से लेके जाते हो, एम्बेसी में नहीं करवाते, तो वो आपकी एक फ़ोटो कॉपी जो है वो लाइब्रेरी से ट्वेंटी पेंस की हो जाएगी और वहाँ पे जाके आपका जो है वो टाइम भी वेस्ट वेस्ट होता है। तो आप टाइम वेस्ट ना करना, तो सारे चीज़ों की जो है वो फ़ोटो कॉपी घर से करवा के लेके जाना, सो that आपको जो है वो कोई भी दिक्कत ना आए। वहाँ पे आप जाते हो, आपके फिंगरप्रिंट होते हैं, आपका पासपोर्ट जो है वो वहीं पे रख लेती हैं। आपके पास अब तीन ऑप्शन होती हैं। नंबर वन कि एजेंट आपका पासपोर्ट कलेक्ट कर ले, नंबर टू आप खुद जाके अपना पासपोर्ट कलेक्ट कर लो, नंबर थ्री आप जो है अपना पासपोर्ट जो है वो अपने घर पे डिलीवर करवा सकते हो। इसके थोड़े वो चार्जेस करेंगे वहाँ पे, तो आप जो है वो अपने घर पे डिलीवर करवा सकते हो अपना पासपोर्ट भी। अगर आपने घर पे डिलीवर करवाना है तो मेक श्योर स्पेशल डिलीवरी हो। वैसे तो वो स्पेशल डिलीवरी में ही करते हैं, फिर भी एक सजेशन मैं दे रहा हूँ कि आप जो है वो उसी में करवाओ। तो भाई ये सारा प्रोसेस होता है। जब आपका वीज़ा आ जाता है तो आपने जो है वो किसी भी कंट्री में फ़्लाई करना है तो आप कर सकते हो। तो ये ईजी प्रोसेस है Schengen visa के बारे में। और कैसे अप्लाई करना है किसी भी कंट्री का, अगर आप चाह रहे हो कि आप खुद ने अप्लाई करना है तो भाई सबसे पहले आप अपनी फ़ाइल रेडी मत करना। सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने लेनी है अपॉइंटमेंट डेट। अपॉइंटमेंट डेट किसी भी एम्बेसी में जाके आपने सर्च करना है। फॉर एग्जांपल आपने जो है वो पेरिस जाना है, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, फ्रांस की एम्बेसी की डेट लोगे फिंगरप्रिंट के लिए। जब आपको डेट मिल जाती है फिर आप जो है वो ये डॉक्यूमेंट मैंने आपको बताए हैं, फिर इनको इकट्ठा करना शुरू करो। ये डॉक्यूमेंट सारे के सारे आपके पास ही होते हैं, कहीं पे भी आपको बाहर नहीं जाना पड़ता, आप ही के पास, आप ही के फ़ोन में ये सारे डॉक्यूमेंट होते हैं और इनसे आप जो है वो अपना वीज़ा खुद भी अप्लाई कर सकते हो। लेकिन फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि पहले डेट लेना, उसके बाद जो है तो अपना सारा जो है वो दिमाग यूज़ करना। ऐसा ना हो जैसे मेरे साथ हुआ, मैंने सारा कुछ कर लिया, एंड पे आके मेरे साथ क्या हुआ भाई, डेट नहीं मिली, तो सारा जो मेरी मेहनत थी वो ज़ीरो हो गई। तो अपना टाइम ऐसे वेस्ट मत करना। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको जो है वो वीडियो में अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। और मैंने अपना ट्रिप कैसे कैसे किया वो वीडियो जो आ रही है नेक्स्ट, तो उस वीडियो को देखने के लिए आप मेरा चैनल कर सकते हो सब्सक्राइब। तो उस वीडियो में मैं बताऊंगा कि भाई चीप टिकट्स कहाँ से मिलती हैं और होटल कहाँ से मिलते हैं और सारे पैकेज के बारे में भी मैं बताऊंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, love you all.